आज हम मौजूद है रोहिणी सेक्टर 34 के DDA की साइट पर और यहाँ की ग्राउंड रियलिटी आज हम आप सबके सामने लेकर आएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या है DDA का सच।
फ़र्ज़ कीजिए कि कोई व्यक्ति अपने लिए घर खरीद रहा है तो निश्चित तौर पर वह कम से कम बुनियादी सुविधाओं की उम्मीद तो रखता ही है। और ऐसे ही हज़ारों लोगों ने 2014 में DDA Housing scheme के तहत रोहिणी सेक्टर 34 में LIG फ्लैट्स खरीदे थे। DDA ने खरीदारों को बड़े बड़े वादे और दावे कर घर तो बेचे, लेकिन तीन साल बीत चुके हैं और इन मकानों में रहने वाले लोग बुनियादी सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं। DDA की Housing scheme में ग्राहकों को भले ही उच्च स्तरीय सुविधाओं का हवाला देकर फ्लैट्स बेचे जाते हो, लेकिन वास्तविकता में सूरत हाल इससे उलट है। अगर सही मायने में कहा जाए तो DDA ने अपने ग्राहकों को यहाँ जानलेवा सड़क, दूषित पानी और रात का अंधेरा ही दिया है। रात के समय स्ट्रीट लाइट ना जलने से अंधेरा इतना ज़्यादा हो जाता है कि कई बार वारदातें भी हो जाती है। DDA ने हाल ही में Housing scheme 2017 लॉन्च करी है और ऐसे में ग्राहक अपने सपनों का घर खरीदने में उत्सुक है। Realty Media ने अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए आपको DDA दर्शन कराया ताकि आप हकीकत को देख सकें और अपने सपनों का घर खरीदने से पहले सतर्कता बरतें।
तीन साल हो चुके हैं यहाँ पे लोगों को घर मिले हुए, लेकिन अब भी यहाँ के लोग बुनियादी सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं। ना बिजली है, ना पानी, और सड़कों का यहाँ पर बहुत ही बुरा हाल है। सबसे आश्चर्य की बात यह है कि DDA के अधिकारी यहाँ पर बेहद कम आते हैं और अगर आते भी हैं तो यहाँ पे लोगों की समस्या को नहीं सुनते हैं। हाल ही में DDA ने अपनी Housing scheme 2017 तो लॉन्च कर दी है, लेकिन देखना ये बनता है कि क्या ये स्कीम सफल रह पाएगी या फिर 2014 की तरह एक बार फिर लोगों को निराशा ही झेलनी पड़ेगी। कैमरा पर्सन प्रशांत पांडे के साथ मैं अनुराग दासगुप्ता, Realty Media.